हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel online study India में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम अध्ययन करने वाले हैं राष्ट्रीय एकता दिवस के बारे में। तो राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। किसकी जयंती पर मनाया जाता है? ये सरदार वल्लभभाई पटेल की जयंती पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जम्मू कश्मीर के एकीकरण को सरदार वल्लभभाई पटेल को समर्पित किया गया है। तो एकीकरण कब हुआ था? इनका इकतीस अक्टूबर 2019 को हुआ था। इसी दिन क्या है, जम्मू कश्मीर व लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश बन चुके हैं। तो वर्तमान में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? नौ केंद्र शासित प्रदेश है। और पहले इकतीस अक्टूबर 2019 से क्या है, भारत के अंदर सात केंद्र शासित प्रदेश थे। और राज्य की बात करें तो वर्तमान में 28 राज्य है और इससे पहले क्या है, उनतीस राज्य थे। दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। राष्ट्रीय एकता दिवस के दिन, राष्ट्रीय एकता दिवस के दिन ये भारत ने नया मैप जारी कर दिया है। ये इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को जारी किया गया है। राष्ट्रीय एकता दिवस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जम्मू कश्मीर के एकीकरण को सरदार वल्लभभाई पटेल को समर्पित किया है। राष्ट्रीय एकता दिवस दो हज़ार उन्नीस, राष्ट्रीय एकता दिवस या नेशनल यूनिटी डे हर साल इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभभाई पटेल की जयंती पर मनाया जाता है, जिन्हें भारत के लोह पुरुष, भारत के लोह पुरुष किसे कहते हैं? सरदार वल्लभभाई पटेल को कहते हैं, के रूप में भी जाना जाता है। राष्ट्रीय एकता दिवस दो हज़ार उन्नीस की शुरुआत वल्लभभाई पटेल की एक सौ चौवालीसवीं जयंती से की गई। तो एक सौ चौवालीसवीं जयंती थी सरदार वल्लभभाई पटेल की। एक सौ तिरालीसवीं जयंती जब दो हज़ार अठारह में हुई थी, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का उद्घाटन हुआ था। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गुजरात के केवड़िया में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में उनकी जयंती पर, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में उनकी जयंती पर सरदार वल्लभभाई पटेल को श्रद्धांजलि देकर राष्ट्रीय एकता दिवस की शुरुआत की थी। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो कि दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी है? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, सरदार वल्लभभाई पटेल को दर्शाती है। वे स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारत के सबसे प्रमुख नेताओं में से एक थे। प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस अवसर पर जम्मू कश्मीर में धारा 370 वापस लेने का निर्णय सरदार वल्लभभाई पटेल को समर्पित किया। पीएम मोदी ने उनके संस्मरणों को याद करते हुए कहा कि सरदार वल्लभभाई पटेल ने एक बार कहा था, यदि कश्मीर का मुद्दा उनके द्वारा संभाला जाता तो इसे हल करने में इतना समय नहीं लगता। गौरतलब है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में आज अस्तित्व में आ गए हैं। इसी प्रकार के भारत में नौ केंद्र शासित प्रदेश है वर्तमान में। राष्ट्रीय एकता दिवस की थीम क्या थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राष्ट्रीय एकता दिवस की थीम। राष्ट्रीय एकता दिवस 2019 का मुख्य विषय है राष्ट्र को संघर्ष और बढ़ते चरमपंथ के समय एकजुट करना है। इसी दिन सरदार वल्लभभाई पटेल का सम्मान किया जाता है, जिन्हें भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान और बाद में सभी रियासतों के भारतीय संघ में एकीकरण के दौरान महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी।
स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में जान लेते हैं। सरदार वल्लभभाई पटेल की एक जयंती पर इकतीस अक्टूबर 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का उद्घाटन किया गया। किसके द्वारा किया गया था? मोदी जी के द्वारा। किस, कब? इकतीस अक्टूबर 2018 को एक जयंती पर। दिवंगत स्वतंत्रता सेनानी सरदार वल्लभभाई पटेल को दर्शाने वाली मूर्ति को प्रमुख भारतीय मूर्तिकार राम वी सुतार, राम वी सुतार द्वारा डिजाइन किया गया था। वह गुजरात के केवड़िया जिले में सरदार सरोवर बांध के सामने नर्मदा नदी पर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को स्थापित किया गया था। यह प्रतिमा विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा के रूप में भी जानी जाती है। कौन सी? Statue of unity. तो सरदार वल्लभभाई पटेल के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में अध्ययन करेंगे। सरदार वल्लभभाई पटेल भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। उन्होंने 500 से अधिक रियासतों को स्वतंत्रता भारत संघ में शामिल करने के लिए राजी करने में प्रमुख भूमिका निभाई थी। पटेल को लोहा पुरुष, पटेल को लोहा पुरुष के रूप में जाना जाता है क्योंकि वे कई बाधाओं के बावजूद सभी रियासतों को नए स्वतंत्र भारत में सफलतापूर्वक एकीकृत करने में सफल रहे थे। सरदार वल्लभभाई पटेल को भारतीय गणराज्य के संस्थापकों में से एक माना जाता है। सरदार वल्लभभाई पटेल ने महात्मा गांधी, महात्मा गांधी की असहयोग आंदोलन और खादी आंदोलन का भी समर्थन किया था। केवल खादी के कपड़े पहनने का विकल्प चुना था। उन्होंने उन्नीस सौ चौंतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उनचासवें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन को बढ़ावा देने में प्रमुख भूमिका निभाई थी। पहले गृह मंत्री के रूप में उन्होंने विभाजन के दौरान भारत के राजनीतिक एकीकरण की दिशा में पटेल काम किया। उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान युद्ध में देश का संचालन भी किया। सरदार पटेल को हृदयाघात होने के कारण 15 दिसंबर 1950 को उनके बॉम्बे में निधन हो गया था। उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। जम्मू कश्मीर के केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद सबसे बड़ा बदलाव यह होगा कि यहाँ की आधिकारिक भाषा उर्दू की जगह क्या हिंदी हो जाएगी। अब जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर देश का एकमात्र राज्य है जहाँ आधिकारिक भाषा उर्दू थी। अब यहाँ आधार समेत छह नए कानून पहली बार लागू होंगे। विशेष राज्य का दर्जा होने से यहाँ एक सौ तिरपन कानून विशेष रूप से लागू किए गए थे जो खत्म हो चुके हैं। जेड के पुनर्गठन अधिनियम के सेक्शन सैंतालीस के मुताबिक नई विधानसभा का गठन होने के बाद नई सरकार एक या एक से अधिक भाषाओं का प्रशासन के रूप में कामकाज की भाषा चुन सकती है। ऐसी स्थिति में हिंदी की आधिकारिक भाषा के रूप में इस्तेमाल करने का विकल्प हो गया है। विधानसभा में यह व्यवस्था लागू हो गई है। दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।